केरल के वायनाड में लैंडस्लाइड से भारी तबाही मची हुई है, जिसे लेकर कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi और पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी ने गुरुवार को मौके का दौरा कर पीड़ितों का हाल जाना। वहीं दोनों नेताओं का ये दौरा शुक्रवार को भी जारी रहा। इस दौरान Rahul Gandhi ने पीड़ितों को राहत देने के लिए बड़ा ऐलान किया है।
मोदी सरकार का बड़ा झूठ सामने आया है। बता दें कि केरल में आई लैंडस्लाइड तबाही को लेकर इकतीस जुलाई को राज्यसभा में केंद्रीय गृह मंत्री ने दावा किया था, सरकार की ओर से केरल सरकार को घटना की अर्ली वार्निंग दी गई थी। इस अलर्ट के बावजूद केरल सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया था। अब एक मीडिया रिपोर्ट ने गृह मंत्री के इस दावे की पोल खोल दी है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि गृह मंत्रालय की ओर से केरल सरकार को कोई अर्ली वार्निंग नहीं दी गई थी, यानी गृह मंत्री Amit Shah ने राज्यसभा में झूठ बोलकर देश को गुमराह करने की कोशिश की। इस खुलासे के सामने आते ही कांग्रेस मोदी सरकार पर हमलावर हो गई। कांग्रेस ने गृह मंत्री के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत दर्ज कराई। बता दें कि इकतीस जुलाई को Amit Shah ने कहा था कि हमने तेईस जुलाई को ही राज्य सरकार को अर्ली वार्निंग देकर आगाह कर दिया था। छब्बीस को ये कहा गया था कि अधिक बारिश होने की संभावना है, जिससे लैंडस्लाइड की संभावना है। अब गृह मंत्री का ये दावा सफेद झूठ साबित हुआ है। विशेषाधिकार हनन की शिकायत की कॉपी साझा करते हुए कांग्रेस महासचिव Jairam Ramesh ने कहा कि इन दावों की मीडिया में बड़े पैमाने पर तथ्य जांच की गई है। 2 अगस्त 2024 को एक मीडिया रिपोर्ट में प्रकाशित फैक्ट चेक की रिपोर्ट भी शामिल है। जयराम ने कहा कि ऐसे में ये स्पष्ट है कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने केंद्र सरकार द्वारा जारी पूर्व चेतावनी पर अपने जोरदार बयानों से राज्यसभा को गुमराह किया है, जो पूरी तरह से झूठे साबित हुए हैं। ऐसे गंभीर हादसे पर गृह मंत्री का इस तरह का गैर जिम्मेदाराना बयान उनके साथ साथ पूरी मोदी सरकार की संवेदनशीलता पर सवाल खड़े करता है। db live ki report.